Hello everyone, Anu Tanu kitchen में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, मोमोज़ हम सबको बहुत पसंद होते हैं, लेकिन अगर वो मोमोज़ आपके लिए टेस्टी से हेल्दी भी हो जाएं तो क्या ही बात होगी। तो आइए आज हम आपके साथ momos ki recipe शेयर करते हैं, but with a healthy twist. तो क्या है वो हेल्दी ट्विस्ट, देखने के लिए किचन में चलते हैं। आज हम बनाएंगे veg atta momos. Friends, momos overall healthy होते हैं, लेकिन बहुत लोग मोमोज़ खाना पसंद इसलिए नहीं करते क्योंकि उसमें Maida होता है। तो आज हम जो मोमोज़ बनाएंगे उसके लिए हम wheat flour यानी कि अपना गेहूं का आटा यूज़ करेंगे। तो ये देखिए, हमने यहाँ पे वन bowl गेहूं का आटा ले लिया है। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। तो यहाँ पे हम हाफ स्पून सॉल्ट ले रहे हैं। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा ऑयल लेंगे, नियरली दो चम्मच के आसपास हम इसमें तेल डाल रहे हैं। और हमें अब इसका आटा गूंदना है। हमें जो आटा लगाना है, हमें बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं रखना और बहुत सॉफ्ट भी नहीं रखना। हमें ऐसा आटा यूज़ करना है जिससे हम आराम से मोमोज़ की शीट्स बना सकें। तो आइए अब आटा गूंदना शुरू करते हैं। तो अब देखिए, हमें जिस तरह का आटा चाहिए था हमने उस तरह का आटा रेडी कर लिया है। अब हमें आटे को थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए रखना है। तो ये हम इसको कवर करके आधे घंटे के लिए साइड पे रख देते हैं। जब तक आटा रेस्ट करेगा हम मोमोज़ की stuffing रेडी करते हैं। अब यहाँ पे मोमोज़ की stuffing बनाने के लिए हमने कढ़ाई में थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लिया है। आप भी ऑयल थोड़ा सा लेना, अदरवाइज़ आपके मोमोज़ ऑयली बनेंगे। तो अब जैसे ही तेल थोड़ा गर्म हो गया, हमने यहाँ पे एक पेस्ट बनाया है ginger garlic और ग्रीन चिलीज़ का। इस पेस्ट को हमने यहाँ पे डाल दिया और अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा पका लेंगे। अब जैसे ही हमारा पेस्ट भुन जाता है, हमने यहाँ पे एक बड़े साइज़ का प्याज ले लिया है। इसको हमने छोटा-छोटा चॉप कर लिया है और इसको ऐड कर दिया। अब आप इसको भी धीरे-धीरे थोड़ा-थोड़ा करके चलाइए एटलीस्ट वन मिनट के लिए। तो अब प्याज हमारा भुन चुका है और इसके बाद अब बारी आती है सब्जियां डालने की। तो यहाँ पे हमने वन bowl शिमला मिर्च ले ली है। तो शिमला मिर्च को हमने अच्छे से छोटा-छोटा करके चॉप कर लिया था। अब बारी आती है इसमें Carrot यानी कि गाजर मिलाने की। तो हमने यहाँ पे एक बड़े साइज़ की गाजर को अच्छे से ग्रेटर में ग्रेट कर लिया है। अब लास्ट में हम इसमें डालेंगे पत्ता गोभी यानी कि Cabbage, और Cabbage को भी हमने ग्रेटर में अच्छे से ग्रेट कर लिया था और उसके बाद अब हम इसको ऐड कर देते हैं। अब हमें सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स करना है और एटलीस्ट दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाना है और हमें इसको ज़्यादा नहीं पकाना, थोड़ा कच्चा कच्चा ही छोड़ना है।
तो अब हमने सब्जियों को दो मिनट तक सौटे कर लिया है और अब हम बारी आती है हमें इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च ऐड करनी है। तो हम इसमें half spoon red chilli powder add कर रहे हैं। हम इसमें और कुछ भी ऐड नहीं कर रहे क्योंकि हम हेल्दी वर्जन ऑफ मोमोज़ बना रहे हैं। तो हमने यहाँ पे सोया सॉस या विनेगर कुछ भी यूज़ नहीं किया है और हम अभी इसमें नमक भी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि नमक ऐड करेंगे तो वो सारी सब्जियाँ अपना पानी छोड़ देंगी। तो अभी हम बस इसको ऐसे ही बंद कर देते हैं। तो अब हमारी सब्जियाँ ठंडी हो गई हैं और अब बारी आती है इसमें सॉल्ट ऐड करने की। तो हम टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें सॉल्ट ऐड कर रहे हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब आधा घंटा हो गया है, आइए मोमोज़ का आटा चेक करते हैं। तो देखिए आधे घंटे बाद हमारा आटा बिल्कुल रेडी है, बट अभी भी हम इसे कुछ सेकंड्स के लिए अच्छे से गूंद लेंगे। तो फ्रेंड्स अब ये देखिए हमारा आटा बिल्कुल रेडी है और दूसरी साइड पे stuffing के लिए हमने जो सब्ज़ी तैयार की थी वो भी बिल्कुल रेडी है। तो आइए अब इनको यूज़ करके हम मोमोज़ बनाते हैं। फ्रेंड्स देखिए हमने पूरे आटे को छोटे-छोटे पार्ट्स में ऐसे डिवाइड कर दिया है और अब हमें हर पार्ट से थोड़ी-थोड़ी बॉल्स बनानी है। सो देखिए हमने यहाँ पे एक पार्ट ले लिया है, इसको अच्छे से रोल कर लिया है और उसके बाद अब हम इसमें से छोटे-छोटे पीसेस कट करेंगे। देखिए हमने इसमें छोटे-छोटे पीसेस कट कर लिए हैं और उसके बाद अब हमें एक पार्ट को उठाया, उसको अपनी हथेलियों के बीच में अच्छे से रख के देखिए हमने इसकी छोटी बॉल बना ली है। अब हमने यहाँ पे पेड़ा ले लिया है, इसके ऊपर सूखा आटा डस्ट करना है और इसे हल्के हाथ से बेलना है। ध्यान रखिए कि आपको इसे बहुत बड़ा नहीं बनाना है। सो फ्रेंड्स ये देखिए हमारी मोमो शीट बन के बिल्कुल रेडी है और आप देख सकते हैं ये कितनी पतली है। आपको भी इसी तरह बनानी है। अब हमें वन स्पून stuffing को मोमो शीट के बिल्कुल बीच में रखना है। उसके बाद आपको साइड्स पे पानी लगाना है। ये स्टेप आप ज़रूर करिए क्योंकि अगर आप ये नहीं करेंगे तो आपके मोमोज़ खुल सकते हैं। अब उसके बाद हमें इसको फोल्ड करना है। तो देखिए पीछे से पकड़ के आगे से इसको घुमा घुमा के फोल्ड कर रहे हैं हम। इसी तरीके से आपको इसे फोल्ड करके अच्छी सी प्रॉपर शेप देनी है। सो देखिए फ्रेंड्स हमारा मोमो बनके बिल्कुल रेडी है। देखिए इसकी शेप। तो चलिए मैं आपको एक और शेप बना के दिखाती हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे ऑलरेडी बेल के ले लिया है। इसके बीच में वन स्पून stuffing डाल दी और साइड्स पे हमने इसके पानी लगा लिया है। तो अब शेप देने का प्रोसेस शुरू करते हैं। देखिए मैं इसको आपको अपने हाथ पे पकड़ के दिखाती हूँ। एक कॉर्नर से स्टार्ट करना है और दूसरे कॉर्नर से पुश करके आपको इसको शेप देना है। देखिए अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये बहुत इजीली आपसे हो जाएगा। सो, देखिए फाइनली हमारा मोमो बनके बिल्कुल रेडी है। देखिए सो फ्रेंड्स, हमने अपने सारे मोमोज़ बना के रेडी कर लिए हैं। अब बारी आती है इसको स्टीम करने की। तो अब मोमोज़ को स्टीम करने के लिए हम यहाँ पे फाइव लीटर का कुकर यूज़ कर रहे हैं और अब हम इसमें वन फुल ग्लास पानी का डाल देंगे। अब हमें इसको बॉईल होने के लिए छोड़ देना है और उसके बाद अब स्टीम करने के लिए हम यहाँ पे कुकर स्टीमर यूज़ कर रहे हैं। आप चाहो तो कुकर में ही स्टैंड लगा के दूसरा बर्तन यूज़ कर सकते हो या फिर आप कढ़ाई में भी स्टीम कर सकते हो। अब उसके बाद आप देखिए, हमने अपने स्टीमर के अंदर थोड़ी सी ऑयल से ग्रीसिंग कर ली है सो that हमारे मोमोज़ चिपके ना। आप भी ये स्टेप ज़रूर करना। और अब देखिए, मैं एक एक करके अपने मोमोज़ को इसमें शिफ्ट कर रही हूँ। सो अब हमने सारे मोमोज़ को स्टीमर में ट्रांसफ़र कर दिया है और अब हम स्टीमर को क्लोज़ कर देते हैं। तो अब आप देख सकते हैं कि हमारा पानी बॉईल होना स्टार्ट हो गया है। तो इस स्टेज पे हम यहाँ पे नींबू का एक टुकड़ा डाल देंगे और इससे क्या होगा कि पानी का दाग आपके बर्तन पे नहीं पड़ेगा, बर्तन काला नहीं पड़ेगा, उल्टा और ज़्यादा साफ़ हो जाएगा। सो अब हमें स्टीमर को कुकर में डालना है। देखिए, अब हमने स्टीमर को कुकर के अंदर ट्रांसफ़र कर दिया है और अब हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और थ्री विसल्स आने तक मोमोज़ को स्टीम करेंगे। उसके बाद हम गैस बंद कर देंगे। आइए अब मोमोज़ को चेक कर लेते हैं। तो पहले हम स्टीमर को कुकर से बाहर निकाल लेते हैं और अब देखिए हम मोमोज़ को चेक कर रहे हैं। सो देखिए फाइनली हमारे मोमोज़ कितने अच्छे लग रहे हैं। देखिए अच्छे से कुक्ड हैं। हम इनको सबको प्लेट्स में निकाल लेते हैं। देखिए वाओ, कितनी अच्छी शेप आई है ना। इसी तरीके से हम सारे मोमोज़ को प्लेट में निकाल लेते हैं। सो फ्रेंड्स, हमारे टेस्टी एंड healthy atta momos बनके बिल्कुल रेडी हैं। वो लोग जो Maida अवॉइड करते थे अब आराम से मोमोज़ बना के अपने घर पे खा सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। आप भी ये रेसिपी अपने घर पे ट्राई कीजिए और अपने एक्सपीरियंसेस हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.